अब इसके साथ हम दो और इंपॉर्टेंट फ़ंक्शन के बारे में देखते हैं, जो है today एंड नाउ. देखिए, अगर हमें आज की सिस्टम की एग्जैक्ट डेट चाहिए, जो अभी की डेट है, उसके लिए हम Today Function का यूज़ करते हैं। देखिए, अगर मैं यहाँ पर today ऑन करूँ और bracket start and bracket close करके एंटर करूँ, तो आप देखेंगे यहाँ पर आज की जो डेट है वो यहाँ पर डिस्प्ले कर रही है। अगर मेरे सिस्टम की डेट 14 अक्टूबर है तो ये यहाँ पर 14 अक्टूबर डेट यहाँ पर डिस्प्ले कर रही है।